Hello everyone, welcome To Class Series। और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है, In an examination a candidate got 30% marks and failed by 30 marks. If the passing marks are 60% of the total marks then the maximum marks will be option A 450, option B 600, option C 300 and option D 100। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, In an Examination, मतलब ए-, मतलब एक एग्जामिनेशन हुआ था, उसके अंदर एक कैंडिडेट को कितना मिला है, uh, ही गॉट 30% मार्क्स, उसको 30% मार्क्स मिला है कुछ टोटल नंबर ऑफ मार्क्स में से, and, uh, and fail by 30 marks. Uh, जो उसको 30% मार्क्स मिला है ना, तो वो 30% से वो फेल भी हो चुका है और साथ में वो कितने मार्क्स से फेल हुआ है, 30 मार्क्स से फेल हुआ है। Then if the passing marks are 60% of the total marks, अग-, अगर Passing Marks है 60% out of the total marks जो अपन को पता नहीं है, then the maximum marks will be, I mean जो, जो टोटल मार्क्स है ना वो अपन को फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो वो अपन कैसे फाइंड आउट करेंगे, ये बेसिकली हो जाएगा, हम पहले लिखेंगे Passing Marks. Passing Marks कितना दे रखा है क्वेश्चन में, 60% दे रखा है, ठीक है। तो 60% कैसे लिखा जा सकता है, 60 डिवाइड बाय 100, तो कितना हो जाएगा, 0.6 हो जाएगा बेसिकली, राइट। अब सेकंड केस में देखेंगे उसको कितने मार्क्स मिले थे, 30% मार्क्स मिले थे, राइट। तो ये 30% हो जाएगा, 30% ये कैसे लिखा जाएगा, 0.3 लिखा जाएगा। 30% ऑफ सम मार्क्स अपन को पता नहीं है ना जो टोटल मार्क्स है, तो ल-, अपन अज्यूम करेंगे let total marks be x, अपन ने यहाँ पे अज्यूम कर लिया है एक्स है वो। तो यहाँ पे, अ, सिक्सटी, अ, 60% मार्क्स मिल रहे हैं और किसके मिल रहे हैं, टोटल के, तो ये हो जाएगा 0.6x एंड ये 0.3x। 30% मार्क्स मिले टोटल में से, तो फिर 30% ऑफ टोटल 0.3x, ठीक है। अब यहाँ पे 0.3x एंड 0.6x ये अपन को दो मिले हैं ना, तो अब अपन क्या करेंगे, ये बेसिकली हो जाएगा कितने मार्क्स उसको मिले, 0.3x मिले, ठीक है, प्लस कितने मार्क्स से वो फेल हुआ है, 30 मार्क्स से फेल हुआ है, तो 30 मार्क्स, ठीक है। और, अ, कितने Passing Marks है, 0.6 Passing Marks है, 60% है। इसको हम आगे करेंगे, ये कैसे सिंप्लीफाई होगा, 30 is equals to 0.6 minus 0.3, तो 30 इज इक्वल्स टू 0.3, ठीक है। ये आगे फर्दर हो जाएगा बेसिकली आपका, सॉरी ये एक्स है ना, तो ये एक्स होगा, राइट। तो therefore x is equals to 30 divided by 0.3 कितना निकलेगा बेसिकली 100। तो आपके मैक्सिमम मार्क्स या फिर टोटल मार्क्स कितने हैं, 100। तो अपना, अ, राइट आंसर क्या होगा basically, option D is 100, option D is equals to 100। So this is your answer.